A very warm welcome to all the aspirant of library and information science. सभी विद्यार्थियों का स्वागत है जो भी Library साइंस से B L S, C L S, M L S कर रहे हैं, कर चुके हैं, या आप में से कई सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। तो स्टूडेंट, आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर दें और अपने दोस्तों में भी शेयर कर दें ताकि उन तक भी lecture का जो नोटिफिकेशन है वो पहुँच सके। तो स्टूडेंट, इस वीडियो में हम कवर करने वाले हैं Previous Year Question। देखिए, इसको आप सिर्फ ये ना देखें कि हाँ I know हम आप भी है इसको डाउनलोड कर सकते हैं इग्नू के वेबसाइट से, बट वही है कि आपको इन सब क्वेश्चन को सिर्फ डाउनलोड करके एक PDF के रूप में फ़ोन नहीं भरना है, स्पेस नहीं बनाना है, उसको समझना है ताकि जब आप थ्योरी करने बैठे तो आपको वो चीज़ें जो है आपको मतलब समझ में आए। तो वही मेन उद्देश्य है कि आपको समझाएँ और यहाँ पे एक तरह से बताएँ कि किस तरीके से जो है आपको आंसर राइटिंग करनी है एग्ज़ाम में। तो ऑलरेडी हम कई सारे lecture हैं MLIS के रिगार्डिंग डाल चुके हैं। अगर आपने वो वाले lecture नहीं देखे हैं तो प्लीज़ करके उसको देख लें क्योंकि वो बहुत हेल्पफुल lecture है। तो आज का जो हमारा lecture है इसमें पेपर कोड है MLII-104, Master of Library and Information Science, Term End Examination जून 2020 का यहाँ पे क्वेश्चन पेपर है। Information Communication Technology and Application, तो नाम से ही आपको समझ में आ रहा है ये कंप्यूटर से रिलेटेड ज़्यादातर है। इसमें आपको टेक्नोलॉजी, एप्लीकेशन, INFORMATION COMMUNICATION, इससे रिलेटेड क्वेश्चन ज़्यादा देखने को मिलेगा। तीन घंटे को टाइम मिलेगा, मैक्सिमम जो मार्क्स रहेगा हंड्रेड मार्क्स रहेगा। सारे जो क्वेश्चन है कैरी करेंगे इक्वल वेटेज, तो सारे क्वेश्चन को ही करना है। और सबसे पहले आपको कैसे क्वेश्चन लिख, मतलब आप मान के चलिए क्वेश्चन आ गया, what do you understand by data models. Data models आप क्या समझते हैं, तो सबसे पहले आपको इंट्रोडक्शन देना है दो से चार लाइन के बीच में। फिर आपको डेटा मॉडल क्या होता है, enumerate their types and explain any two, उसके टाइप्स बताने हैं और किसी दो को एक्सप्लेन करने हैं। तो पहले तो डेटा मॉडल क्या होता है ये बता देना है, फिर इसके टाइप कौन से होते हैं ये बताना है और उनमें से दो टाइप को यहाँ पे एक्सप्लेन कर देना है। उसको करने के बाद लास्ट में आपको क्या करना है कि लास्ट में आपको एक कंक्लूजन लिखना है दो से चार लाइनों में, और उसके बाद आपका आंसर जो है कंप्लीट हो जाएगा। मतलब जब आप लिख रहे हैं तो इससे क्या होगा कि अच्छा यहाँ पे इंप्रेशन जाएगा, जो, जो अभी आपको आपका जो पेपर जो चेक कर रहा होगा उसके वो फिर अच्छे से आपको क्या पता अच्छा उसको लगे और आपको अच्छा मार्क्स दे दें। तो वही है कि आपको डिपेंड करता है कि आप चीज़ों को किस तरीके से कर रहे हैं।
हाँ, और एक और बात की एक क्वेश्चन आता है उसमें और करके ऑप्शन आता है, तो दोनों में से कोई सा भी कर सकते हैं जो आपको मतलब अच्छा लगे। सेकंड क्वेश्चन है इसमें explain the criteria for evaluation of library automation software packages. तो क्योंकि ये मतलब टेक्नोलॉजी से रिलेटेड सॉफ्टवेयर वगैरह इन सारी चीज़ों से रिलेटेड है, तो ऊपर ऊपर से आपको हम थोड़ा आइडिया देंगे ताकि जब हम आपको आंसर इसका करवाने बैठे तो आप ब्लैंक ना हो जाए। एक तरह से आपको अवेयर कराने के लिए, क्वेश्चन से फेमिलियर कराने के लिए आपको इस ये सारी चीज़ें हैं हम करा रहे हैं। तो यहाँ पे क्राइटेरिया बना बताना है जो इवेलुएशन करते हैं Library ऑटोमेशन। और Library ऑटोमेशन आपको पता होगा, जब Library जो है उसमें जो आ, सले जो यहाँ पे बुक जो है आपको वेंडर से कैसे ऑर्डर करना है या फिर किसी को बुक आ, मतलब आपको देना है या उससे रिटर्न करवाना है, तो किस तरीके से आप ऑटोमेटेड Library में उस चीज़ों को करेंगे और उसमें कौन से सॉफ्टवेयर पैकेजेस होते हैं, लाइक कोहा वगैरह हो गए, या ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर भी है। फिर क्वेश्चन नंबर टू है what do what are the functions of जो कंप्यूटराइज सर्कुलेशन मॉड्यूल्स होते हैं। तो कंप्यूटराइज सर्कुलेशन मॉड्यूल्स नाम से ही समझ में आ गया, जो सर्कुलेशन होता है डॉक्यूमेंट्स का वो कंप्यूटराइज में उसके फंक्शंस क्या होते हैं ये बताने हैं और इसके एडवांटेजेस बता देना है। तो एडवांटेजेस में ये आएगा कि कंप्यूटराइज हो रहा है तो स्पीड में यहाँ पे जो है यहाँ पे क्या बोलेंगे सर्कुलेशन होगा, आ, मतलब टाइम पे पहुँच जाएगा। उसके अलावा यहाँ पे कॉस्ट कम लगेगा, यहाँ पे वेस्टेज कम होगा, पेपर का कम यूज़ होगा और यहाँ पे एफर्ट कम लगाना पड़ेगा। उसके साथ एक और क्वेश्चन और में है कि explain the need for digita digitization and the process of selection of material for digitization. तो डिजिटाइजेशन की ज़रूरत क्यों पड़ी, एक्सप्लेन करना है कि इसकी ज़रूरत क्यों है और प्रोसेस बताना है सिलेक्शन ऑफ जो मटेरियल है डिजिटाइजेशन का। तो डिजिटाइजेशन क्या होता है कि चीज़ों को डिजिटलाइज कर देना, जो भी हार्ड कॉपी है अगर Library की बात करें तो उनको सॉफ्ट कॉपी में बना देना, तो उसको बोलते हैं डिजिटाइजेशन। तो उसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, क्योंकि आजकल जो है हार्ड कॉपी कौन ही पढ़ना चाहता है, बहुत ही कम ऐसे लोग हैं जो पढ़ना चाहते हैं। आ, ऐसा भी नहीं है मतलब पढ़ते हैं, बट वही है कि आ, जो आ, बहुत सारे ऐसे हैं जिनको जो डिजिटल पढ़ना पसंद करते हैं, तो इसीलिए थोड़ा डिजिटलाइज भी कर दें। नेक्स्ट क्वेश्चन थ्री है describe the features of electronic जो क्लिप सर्विसेज होती है। इलेक्ट्रॉनिक जो क्लिपिंग सर्विसेज होती है इसके फीचर्स क्या होते हैं as the form of S T I services, selective dissemination of information services. Discuss any three, तीन इसमें कोई भी डिस्कस करने हैं सर्विसेज जो प्रोवाइड किया जाता है डेटाबेस वेंडर के द्वारा।
तो ये टेक्नोलॉजिकल मतलब टेक्निकल क्वेश्चन है। इसको जब हम आपका जो क्वेश्चन इसका आंसर जब हम बताएंगे तब ज़्यादा डिटेल में आपको कवर करवाएंगे। क्वेश्चन इसमें और करके है, what do you understand by digital reference services. Digital reference देखिए, जैसे सर रेफरेंस सर्विसेज होती हैं वैसे ही डिजिटली आपको रेफरेंस सर्विसेज प्रोवाइड की जा रही है। मान के मान चलिए मान के लीजिए कि आपको कोई भी डॉक्यूमेंट चाहिए तो आप Library को अप्रोच कर रहे हैं। अगर वो आ, मतलब मैनुअल Library है, मतलब वहाँ पे सारा काम जो है वो आ, इंसानों के द्वारा किया जाता है, तो आपको फिर वो आ, मतलब हार्ड कॉपी में चीज़ें प्रोवाइड किया जाएगा। बट अगर वो डिजिटल Library है या फिर किसी भी Library के पास डिजिटल फैसिलिटी है तो आपको डिजिटल रेफरेंसेस प्रोवाइड कर देंगे। और करके है इसमें how do you use email for providing such services. Email को कैसे आप यूज़ करेंगे उस सर्विसेज को प्रोवाइड करने के लिए। लाइक फॉर एग्जांपल कि आप किसी Library में गए और या फिर आप लाइब्रेरियन हैं और आपके पास कोई कस्टमर आया तो उसको आप ईमेल के द्वारा उनको प्रोवाइड करेंगे कि फॉर दिस आपको रेफरेंस चाहिए था इस पर्टिकुलर टॉपिक से रिगार्डिंग, तो ये हमारे Library में है नहीं है, अगर नहीं है तो कहाँ पे मिलेगा, या फिर आ गया है तो आप आके ले जाएं, हमने इसको मंगा दिया है। तो इस तरीके से आप उनको मतलब प्रोवाइड करें INFORMATION. क्वेश्चन फोर है explain the working of search engine. Search engine का जो कार्य होता है वो बताना है। सर्च इंजन क्या करता है, चीज़ों को सर्च करके देता है, तो उसके कार्य यहाँ पे एक्सप्लेन करने हैं और डिस्क्राइब करने हैं कैटेगरी। उसके अलावा है इसमें व्हाट आर जो वर्चुअल जो वायरसेस होते हैं वो सॉरी कंप्यूटर वायरसेस क्या होते हैं, तो आपको पता ही है कंप्यूटर वायरसेस क्या होते हैं। ये एक तरह से मालवेयर्स होते हैं जो कंप्यूटर को हैक कर देते हैं, उसके सिस्टम को स्लो कर देते हैं, कितना कितने चीज़ों को तो करप्ट कर देते हैं, तो उनको वायरसेस बोला जाता है, जो जो डिफिक्ट डिफेक्ट कर देते हैं कंप्यूटर को, फंक्शनिंग को, माल फंक्शनिंग हो जाता है उनके अंदर। डिस्क्राइब देयर जो मेन क्लासेस, मेन क्लास बताना है इन वायरसेस को, और suggest measure for decoding them, उनको डिकोड करने का मेजर क्या है। फिर है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ जो कि शॉर्ट नोट है, तीन सौ वर्ड में रहेगा ये और तीन ही इसमें नोट लिखना है। तो B tree, entity relationship module, publishers of e resource and their subscription, e resource जो पब्लिशर होते हैं और उनके subscription, S T I S D N या G S G M L, तो इन पे शॉर्ट नोट लिखना है। तो ये तो आपको जब हम शॉर्ट नोट का यहाँ पे मतलब जब एक्सप्लेन कर रहे होंगे इनके आंसर, तब आपको समझ में आ जाएगा। तो ये था पेपर वन जिसमें जून 2020 का हमने कवर करा है। और ये हिंदी वाले स्टूडेंट के लिए अगर आपको क्वेश्चन देखना है तो यहाँ से आप वीडियो को पॉज करके और क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या पढ़ सकते हैं। हालांकि मैंने सारी चीज़ें हिंदी में ही बताई हैं। तो चलिए मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट lecture में किसी अलग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।